हेलो फ्रेंड्स, वेलकम अगैन तू फंफूडी, आज हम बनाने जा रहे हैं इंडिया की बहुत ही ट्रेडिशनल और बहुत ही फेमस स्वीट कलाकंद, तो आईए देख लेते हैं इसे बनाने के लिए हमें क्या-क्या इंग्रिडियून्स चाहिए, सबसे पहले मैंने लिया ह अगर आप भी इसे घर पे बनाना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर इसकी एक वीडियो अप्लोड़ेड है और आप उपर दिये गए लिंक पे भी क्लिक कर सकते हैं उसके बाद हमें चाहिए होगा 1.5 cup दही यह दही हमारे कलाकंद को दानेदा टेक्स्चर देगा जो एक कलाकंद की ट्रेडिशनल क्वालिटी होती है उसके बाद हमें चाहिए 150 gram's milk powder तो milk वाइटनर और condensed milk की quantity 2 to 1 होनी चाहिए मतलब 2 parts condensed milk and 1 part milk powder तो हमने लिया है 300 gram condensed milk and 150 gram milk powder उसके बाद garning के लिए चाहिए होगे हमें थोड़े से पिस्ता और इलाइची पाउडर यालाइची पाउडर हमने बना लिया है इसको हमने कूट लिया है अच्छे से और इस condensed milk को हम बनाएंगे microwave में इससे हमारा condensed milk बहुत ही जल्दी बनेगा और बिल्कुल उसका traditional taste और texture आएगा तो आईए इसे बनाना start करते हैं तो हमें चाहिए एक बड़ा micro safe bowl अगर आपके पास काच का बोल है जो micro safe है तो आप उसे ले सकते हैं और हमें इसके लिए थोड़ा बड़ा बोल चाहिए जब हम इसे microwave में heat करेंगे तो यह थोड़ा mixture जो है boil होके ऊपर आएगा तो इसलिए हमें थोड़ा बड़ा बोल चाहिए तो सबसे पहले मैं इस बोल में डालोंगी milk powder उसके बाद इसमें डालेंगे हम condensed milk और तहिए और इसे हम अच्छे से mix कर लेंगे और इसकी paste बना लेंगे तो अब हमने milk powder condensed milk और दही के mixture की एक paste बना लिये है आप देख सकते हैं यह paste कितनी गाड़ी है और अब हमें इसे microwave में तीन मिनट के लिए गरम करना है और तीन मिनट के बाद इसको हम निकालेंगे और इसको एक बरी mix करके दुबारा से microwave में रखेंगे तो first time हम इसे microwave में रखते हैं तो हमने इसे तीन मिनट के लिए microwave में cook कर लिया है और इसमें बहुत ही अच्छी खुश्भू आने लगी है अब हम इसके अंदर इलाइची पाउडर मिलाएंगे और इसे एक बर अच्छे थे mix करेंगे आप देख सकते हैं यह हमारा कलाकंद है यह दाने लाण होना start हो गया है इसे हम एक बर अच्छे से मिला के दुबारा से 2 मिनट के लिए microwave में रखेंगे तो अब हमने इसे अच्छे से mix कर लिया है अब हम इसे 2 मिनट के लिए दुबारा से microwave में cook करेंगे तो हमने इसे 2 मिनट के लिए माइक्रोवेव में और कुप कर लिया है अब हम इसे दुबारा से मिक्स करेंगे और अब हम इसे 1 मिनट के लिए माइक्रोवेव में और रखेंगे तो अब हमने इसको 1 मिनट और माइक्रोवेव में कुप कर लिया है तो टोटल हमें इसे 6 मिनट देने है माइक्रोवेव के लिए और अगर अब मैं इसको मिक्स करूंगी तो आप देख सकते हैं यह विल्कुल क्रम्बली हो चुका है और हम इसी कंसिस्टेंसी गी वेक कर रहे थे यह बहुत ही जोसी है और बहुत ही अच्छी हुश्पुआ रही है और अब हमने एक प्लेट में थोड़ा सा घी लगा लिया है और हम इस मिक्स्चर को प्लेट में डाने लिए और आपको जितने मोटे पीस कलाकंद के चाहिए आप उतना मोटा बना सकते हैं एक चम्मच की हैल्प से आप इसको फैला सकते हैं अच्छे से तो हमने इसे एक प्लेट में सजा रिया है और इसके उपर आप हम पिस्ता डालेंगे और पिस्ता डालने के बाद उसको एक बर हम प्रेस कर देंगे ताकि पिस्ता जो है अकंद के साथ चिपक चाहिए और अब हम इसे दो से तीन घंटे के लिए थोड़ा सेट होने के लिए रख देंगे आप इसको एक और प्लेट से ढख सकते हैं ताकि यह उपर जो है उपर से इसकी जो है टॉप वो सुखे ना जादा तो दो घंटे हो गया है और यह अच्छे से सेट हो गया है अब हम इसके पीसिस काट देंगे अब अपनी मर्जी के अकॉर्डिंग इसको डाइमंड शेप भी दे सकते हैं और स्क्वेर पीसिस भी काट सकते हैं तो हमारा 6 मिनट कला कंद रेडी है और हमने इसके पीसिस को काट कर एक ट्रे में सजा दिया है और नीचे हमने रोस पेटल्स भिजा लिया है ताकि यह और भी सुन्दर लगे अगर आपको यह रेसिपी पसांद आई हो तो हिट दर लाइक बटन अगली पर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ तब तक थैंक यू और बबाई